जैए श्रीकृष्णा प्रिये दाशकों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल पर दाशकों पिछले कुछ समय से हम रूज कुछ न कुछ ऐसी गटनाई गटित होते विए देखते हैं या न्यूस पेपर में पढ़ते हैं या टीवी पर ऐसी न्यूस चलती है इसको देख करके मन थोड़ा व्यतित भी अवश्यक होता है चाहे वो गदैफुर की गटना हो या किसी और तरह की गटनाई हो उसके बाद में बहुत बार ऐसा होने लगा है कोई किसी को धमकी दे रहा है कोई कुछ कह रहा है और ये सब कुछ देख करके निस संदेह मन व्यतित भी बहुत होता है लेकिन जब जब गर्मान में परिस्चितियां विकट होती है इस तरह की गटनाई धराप पर अवश्यक होती है ऐसे में आखिर ये सब कुछ कब तक चलेगा कब इस तरह की खबरों से हमें थोड़ी आजादी मिलेगी या थोड़ी समय के लिए ही सही हमें कम से कम इस तरह की खबरे तो ना देखने को मिले ऐसा आखिर कब होगा तर्शक जोतिशें आंकलन में आप लोगों को दे रहा हूँ जैसे ही राहू के घर से अथा तो मेश राशी से मंगल बाहर निकलेंगे हाला कि मंगल की ही राशी है मेश राशी उसी में राहू है लेकिन अभी साथ है जैसे ही मंगल मेश राशी को छोड़ करके व्रशक राशी में प्रविश करेंगे और उसके पश्चात राहू से मंगल की दूरी जैसे ही 15 डिग्री से अधिक होगी उसके पश्चात आप इस तरह की घटनाओं पर लगाम लगते वे अवश्य दिखेंगे अर्थात उसके बार में पुलिस प्रशाशन भी अपना कारेडंग से कर पाएगी लोगों की बुद्धी जो भ्रमित हो रही है वो भी सही रास्ते पर आएगी और इस तरह की घटनाओं पर आप अंकुष लगता हुआ अवश्य दिखेंगे ऐसे में बहुत लंबा समय ये नहीं है 20 अगस्त तक का समय आप ये मानके चलिए जो इस तरह की घटनाओं को घटित करवाएगा लेकिन 20 अगस्त के बाद में हम इन घटनाओं में कमी आते हुए अवश्य दिखेंगे दर्शकों इस समय पर व्यक्ति विशेश को भी कुछ नेगेटिव चीजे देखने को मिल रही है आरजनी की घटना होना स्वास्ते के अंदर दिक्कत आना फालतु के खर्चे होना सुभाव के अंदर उगरता आना ये सब कुछ भी हम अपनी जीवन में घटित होते वे देख रहे हैं जिसकी जैसी कुणली है जिसका जो लगन है उसके आधार पर ये प्रभाव हमको देखने को मिल रही है इन प्रभाव के अंदर भी 20 अगस के बाद में आपको राहत जरूर मिलेगी और एक बात और बताना चाहता हूं दरशको जिनको भी 20 जून के बाद से कोई परिशानी आरब हुई है यानि 20 जून से पहले इस्तिया ठीक थी लेकिन 20 जून के बाद से 20 से 25 जून के बाद से अचानब कुछ परिशानिया आना आरब हुई है चाहे वो किसी भी तरह की हो चाहे आर्थिक परिशानी हो काम नहीं बन रहे हैं कोई सरकारी बाद आये हैं ये किसी भी तरह की कोई परिशानी है तो 20 अगस्त के बाद में आपको उस परिशानी से भी राहत अवश्य मिलेगी और आप ये जो एक लंबा समय दो महा का आपने देखा है ये समय निकल जाएगा 20 अगस्त के बाद और आपको एक बड़ी राहत भी हो अवश्य दे कर जाएगा दर्शा को बहुत सारे लोग अपने मन में ये बाद सोच रहे थे कि नजाने अब कितने दिन तक ये सब कुछ देखना पड़ेगा तो ऐसे जो तिशे आकलन में मैं आप लोग के लिए देकर आया हूँ कि 20 अगस्त तक हमको ध्यरे रखना है 20 अगस्त के बाद में हिस्ततियां सामन्ने होगी ब्रह्माड में बन रहा अन्नारक योग अपना प्रभाव खत्म कर देगा और एक इस्थाई तोर पर हमें कुछ राहत भी अवश्य में लेगी अलाकि इसके बाद में फिरिक नहीं प्रक्रिया आरण होगी तेकि उसके प्रभाव थोड़े अलग तरह के होंगे और उसके अलावा दर्श्व को एक आकलन में आपको इस वीड़े में और दे रहा हूँ प्रॉपर्टी को लेकर के भी थोड़ी सावधानी आपको रखनी है अर्थात बुर्शब राशी में जैसे ही मंगल का प्रवेश होगा उसके पश्चात प्रॉपर्टी के दामों में भी इस्थिर्था या गिरावट आप देख सकते हैं दिमांड सप्लाई का खेल है लेकिन फिर भी सप्लाई कम होने के बाद भी दिमांड में भी कमी आएगी और एक इस्थिर्था का महूल आपको देखने को मिलेगा और जो थोड़ी से तेजी आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी मार्केट के अंदर इसमें ठैराओगी अवश्य आएगा पर लगबग छे महा का ये समय होगा ऐसे में आप यदि कोई प्रॉपर्टी में निवेश कर रही हैं तो आराम से पेशेंस रखिए इस छे माह के अंदर आपको कोई अच्छी डिल मिले तो ही आप प्रॉपर्टी में निवेश कीजिए अन्यता हडबडाट और जल्दवाजी के अंदर आप कोई भी सौधा करने की गलती ना करें और यदि आपको कोई सही डामों में आपकी प्रॉपर्टी बिक रही है तो आपको लालच नहीं करना है कि मैं एक महीना और उप जाओं तो शायद मुझे अच्छे डाम मिल जाए इस तरह के लालच में आपको नहीं आना है जहां जैसी आपकी परिस्थतिया है उसके आधार पर जो चीज आपके लिए तुरंत परभाव से सही तरह कर से हो रही है आपको डील एक्जेग्यूट अवश्य पर लेनी चाहिए उमीद करता हूं दाश्यकों इस वीडियो के मा आपको जरूर अच्छा लागा होगा अगले वीडियो के अंदर आपसे फिल भेटोगी तब तक हमारे चानल पर बने रहेंगे जै हिंद जै भारत